हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं संविधान की विशेषताएं। संविधान की जो प्रमुख विशेषताएं हैं उनको एक एक करके हम पढ़ेंगे। और इससे पहले हमने जो पढ़ा था वो संविधान सभा पढ़ा था, और संविधान सभा में हमने ऐसा कुछ भी नहीं छोड़ा था जिससे आपका क्वेश्चन बने और आपका क्वेश्चन छूट जाए। इतने बेहतरीन तरीके से मैंने संविधान सभा को कराया है, शायद आपको पूरे यूट्यूब में पूरे के पूरे मतलब एजुकेशन सिस्टम में जो यूट्यूब पर आपका है वहाँ पे आपको इस तरह से नहीं मिलेगा। वैसे आप पेड में पढ़ते हो तो हो सकता है मिल जाए, लेकिन इतना अच्छा कंटेंट, इतनी बेहतरीन क्लास आपको यूट्यूब पे तो नहीं मिलेगी। तो आप वो क्लास ज़रूर देखिएगा। और मेरी जो इतिहास की क्लास हैं वो भी चल रही हैं, तो आप उनको भी देखिएगा। और दोस्तों आप लोग अगर मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं और बेहतर कंटेंट ला पाऊँगा। आप लोगों का सपोर्ट ही मेरे कंटेंट को बेहतर बनाने का कारण बनता है। तो आप लोग सपोर्ट करिए तो इससे मैं कंटेंट बेहतर ला पाऊँ। और सपोर्ट करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको बस वीडियो को वॉच करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। बस आपका इतना सपोर्ट मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। अच्छे अच्छे आप कमेंट करते हैं तो वो भी मुझे मोटिवेशन का काम करते हैं। तो अगर किसी भी भाई ने, किसी भी दोस्त ने अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो अब पढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा बातें तो बहुत हो चुकी हैं, सीधे टॉपिक पे चलते हैं। संविधान सभा की हमको क्या पढ़नी है, विशेषताएं पढ़नी है। तो संविधान सभा की विशेषताएं नहीं है, ये आपकी क्या है, संविधान की विशेषताएं, क्योंकि संविधान सभा हमने पढ़ ली है और संविधान सभा में हमारा संविधान बन के तैयार हो गया था। अब हम क्या पढ़ेंगे, उसकी विशेषताएं। तो इसकी जो विशेषताएं हैं इसका सबसे पहले परिचय देख लीजिए कि इसमें क्या चीज़ है। तो सबसे पहले मैं इसका आपको परिचय दिखाता हूँ, इसमें क्या है। देखिए, भारतीय संविधान जो है तत्वों और मूल भावना की दृष्टि से बड़ा ही एक तरीके से क्या है, अनोखा है, एक अद्भुत है, एक अद्वितीय संविधान है। कैसा है हमारा संविधान? अद्वितीय और अनोखा संविधान है हमारा। किसकी दृष्टि से? तत्वों और मूल भावना की दृष्टि से अगर देखा जाए तो हमारा संविधान बड़ा ही अद्भुत है, बड़ा ही अनोखा है। तो ये बात हमारे संविधान को बड़ा ही अलग बनाती है कि हमारा संविधान अद्भुत और अनोखा है। अब हमारे संविधान में क्या है, इसमें जो है कई तत्व क्या हैं, ये देखिए, इसमें कई तत्व विश्व के अलग अलग संविधानों से लिए गए हैं। जैसे कि मैं जब आपको पढ़ाऊंगा ना संविधान के स्रोत, तो वहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा कि अलग अलग देशों से क्या क्या चीज़ें ली गई हैं। अब देखिए यहाँ पे भारतीय संविधान जो है वो आप लोगों को पता ही है कब कब लागू हुआ था। ये आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये हमारे देश में क्या हुआ, तैयार हुआ था। और ये जो लागू हुआ था दोस्तों वो कब हुआ था, वो आपको पता है छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आपका लागू हुआ था। अब इसमें क्या है, ये छब्बीस जनवरी, ये छब्बीस नवंबर क्या है, यहाँ पे छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो संविधान हमारा तैयार हुआ है उसमें कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए थे। और ये कब हुए थे, जब हमारा संविधान लागू हो गया था तो उसमें कुछ परिवर्तन भी हुए थे। तो हमको उसी हिसाब से हमें संविधान की विशेषताएं तो पढ़नी पड़ेंगी ना, उसी हिसाब से तो हम पढ़ेंगे कि उसमें क्या क्या चल रहा है। तो परिवर्तन जो हुए थे, जैसे कि जो आपके परिवर्तन हुए वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि सातवां संविधान संशोधन, बयालीसवां, चवालीसवां, तिहत्तरवां, चौरान, चौहत्तरवां, सत्तानवां संविधान संशोधन और ये एक सौ एकवां संविधान संशोधन। ये बड़े ही महत्वपूर्ण आपके संविधान संशोधन हैं। इनसे क्वेश्चन आपके बनते रहते हैं, जैसे कि सातवां संविधान संशोधन क्या है आपका, ये संविधान बयालीसवां क्या है, तो ये इनसे बड़े क्वेश्चन बनते हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे आप लोगों को दिखाते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे कि आपका ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन है, ये वाला, इस वाले संविधान संशोधन को मिनी constitution कहा गया है। क्या कहा गया है? मिनी constitution. मतलब इतना बड़ा संविधान संशोधन हुआ, इसमें बहुत सी चीज़ें हुई थी। जैसे कि हम प्रस्तावना में जब पढ़ेंगे तो उसमें दो तीन वर्ड जो हैं वो इसी के द्वारा इसमें लाए गए थे प्रस्तावना में, और बहुत से ऐसे प्रावधान थे जो आपके बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा लाए गए थे। बहुत सी चीज़ें हटाई गई थी, बहुत सी चीज़ें लाई गई थी, तो इसीलिए चीज़ें इसको क्या बोला गया है, एक तरीके से मिनी constitution इसको बोला गया था। आगे देखिए, इसमें एक जो सत्रह सौ मतलब सत्रह सौ नहीं, उन्नीस सौ तिहत्तर में एक केशवानंद भारती का मामला आता है, केशवानंद केस आता है। तो उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने क्या बोला था, सर्वोच्च न्यायालय ने आपका बोला था कि आप कुछ भी कर सकते हो, आप संविधान में एक एक चीज़ को चेंज कर सकते हो, एक एक वर्ड को चेंज कर सकते हो, लेकिन क्या है यहाँ पे, क्या है इसमें मूल ढांचा जो है वो इसका चेंज नहीं होगा। क्या इसने बताया था कि इसका जो मूल ढांचा है वो चेंज नहीं होगा। और ये क्या गया, जैसे कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है, जो संसद उसमें क्या कर सकती है, तीन सौ अड़सठ के तहत किसी भी संविधान में किस कोई भी आपका क्या है संशोधन कर सकती है, किसी भी पार्ट में, किसी भी अनुच्छेद में कुछ भी संशोधन आपका कर सकती है आपकी क्या संसद, संसद किस अनुच्छेद के तहत, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। लेकिन ये संविधान के मूल ढांचे को नहीं बदल सकती है। क्या कहा गया है, ये संविधान के मूल ढांचे को चेंज नहीं करेगी, उसमें तब्दीलियां नहीं लाएगी। तो ये क्या है, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है कि संविधान एक्चुअली में संविधान में क्या है और क्या चीज़ें चेंज हो सकती हैं और क्या है, कहाँ से इसकी क्या भावना है, क्या इसकी क्या है, सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली। अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं, एक एक विशेषता को पढ़ते हैं। क्या है संविधान की जो विशेषताएं हैं उनको देखते हैं। देखिए आप लोग, संविधान की प्रमुख विशेषताएं, तो एक तो ये क्या है, सबसे लंबा आपका संविधान है। क्या है आपका सबसे लंबा, विश्व का सबसे लंबा आपका संविधान है। विश्व में ऐसा कोई भी संविधान नहीं जो इतना लंबा और इतना लिखित संविधान हो। और विभिन्न स्रोतों से ये विहित है, जैसे कि इसमें अलग-अलग देशों से, अलग-अलग देशों से आपके क्या हैं, कुछ चीज़ें कहीं से ली गई हैं, कुछ चीज़ें कहीं से ली गई हैं। जैसे कि मौलिक अधिकार आपके अमेरिका से लिए गए हैं, तो संसदीय प्रणाली आपकी ब्रिटेन से ली गई है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें इसमें होंगी। और हमने तो बताया ही था आपको कि साठ देशों के संविधान को पढ़ा था हमारे संविधान निर्माताओं ने, तब जाके इस संविधान का निर्माण किया था। कठोर व लचीला है हमारा संविधान, इसमें कठोर व लचीला भी एक एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें हैं। संघीय व्यवस्था और एकात्मा, एकात्मकता की ओर झुकाव। जैसे हमारा जो सिस्टम है वो संघीय है, फेडरल है, लेकिन फिर भी हम एकात्मक ए, ए, क्या है, एकात्मकता की ओर झुकाव रखते हैं, यूनिटरी की तरफ झुकाव रखते हैं कि जब कुछ भी होता है तो हमारा जो कॉन्सेप्ट होता है, हमारा जो एक तरीके से डिसीजन मेकिंग सिस्टम है वो एकात्मक ही रहता है। तो आगे देखिए, सरकार का संसदीय रूप है, क्योंकि हमारे यहाँ पे संसदीय प्रणाली है तो सरकार क्या है, संसद के द्वारा चुन के आती है। संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय, जैसे कि हमारी जो संसद है वो तो एक तरीके से संप्रभु है, कोई भी कानून बना सकती है, कोई भी नीति लागू कर सकती है, कोई भी आपका कोई भी मामला आपका क्या है क्रिएट कर सकती है। और जो न्यायिक सर्वोच्चता है ये क्या कर सकती है, ये आपका क्या बताती है कि कोई भी संसद कानून बनाएगी तो वो कैसा है, ये उसकी समन्वय में ये इसकी सहायता करता है। आगे बढ़िए, एकीकृत और आपका क्या है स्वतंत्र न्यायपालिका। एकीकृत और स्वतंत्र न्यायपालिका है हमारी, एक तो एक ही हमारी न्यायपालिका है और क्या है हमारी स्वतंत्र न्यायपालिका। ऐसा नहीं है कि केंद्र की अलग आपकी न्यायपालिका है और आपकी राज्य की अलग न्यायपालिका है, एक ही न्यायपालिका है और वो भी आपकी क्या है स्वतंत्र न्यायपालिका आपकी है। मौलिक अधिकार इसमें है, राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं, ये हम पढ़ेंगे आगे, आगे जो चैप्टर आएगा उसमें पढ़ेंगे। मौलिक कर्तव्य हैं, धर्मनिरपेक्ष राज्य भारत को बोला जाता है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार जैसे कि आपका वोट डालने का राइट, आपका एकल नागरिकता का कॉन्सेप्ट, स्वतंत्र निकाय कुछ आपकी क्या है संविधान में, कुछ आपकी क्या है इंडिपेंडेंट बॉडी हैं, उनके बारे में भी पढ़ना है। तो ये संविधान की सारी की सारी क्या है विशेषताएं हैं। आपातकालीन प्रावधान है जैसे कि ये जर्मनी से लिए गए हैं, और संसदीय और जो आप आपातकालीन का जो एक तरीके से प्रावधान है वो आपका आ, क्या बोलते हैं 1935 का जो अधिनियम है वहाँ से भी लिया गया है, लेकिन जो मूल अधिकारों के संबंध में आपका आपातकालीन है वो आपका जर्मनी से लिया गया है। तो त्रिस्तरीय सरकार है, ट्राई आपकी गवर्नमेंट है, जैसे कि आपकी क्या है, जैसे यहाँ पे हमारे यहाँ पे जो गवर्नमेंट का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है, त्रिस्तरीय गवर्नमेंट है। तो और सहकारी समितियाँ जो सत्तानवे संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई थी, तो इनको भी पढ़ेंगे। अब हम एक एक संविधान की विशेषता को पढ़ेंगे, सारी की सारी अभी यहाँ पे नहीं देखेंगे, कुछ जो प्रमुख हैं जिनके बारे में मुझे आपको डिटेल में जानकारी देनी है उनकी देखेंगे, बाकी आगे चैप्टर आएंगे चैप्टर के हिसाब से पढ़ते जाएंगे तो वहाँ पे आपको पढ़ाएंगे हम। अभी क्या है, सबसे लंबा और वह लिखित संविधान है, देश का सबसे लंबा और लिखित संविधान है आपका, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें आपकी क्या है, एक तो दो चीज़ें होती हैं, एक तो ये लिखित और निर्मित संविधान होता है और एक होता है आपका अलिखित और आपका क्या होता है विकसित संविधान। दो आपके फैक्ट होते हैं, लिखित और निर्मित संविधान। जैसे लिखित, लिखित कैसे बनेगा, निर्माण होगा, जैसे कि हमारा संविधान क्या है, हमारा ये जो संविधान है ये संविधान सभा के द्वारा निर्मित हुआ है, और संविधान सभा के द्वारा जब निर्मित हुआ है तो संविधान सभा ने क्या है संविधान को लिखा था। और जो अलिखित संविधान होता है ये आपका क्या है, कोई लिखित तो ये भी होता है, जैसे कि यहाँ पे लिखित अलिखित वाला भी लिखित ही होता है, लेकिन जैसे कि कुछ आपका यहाँ पे लिखा रखा है, कुछ यहाँ पे चीज़ें हैं, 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 मतलब चीज़ें क्या है अलग अलग दायरे में लिखी हुई हैं। एक बुक में आपकी क्या है कंसिस्ट नहीं है, एक बुक में आपकी क्या है कंबाइंड नहीं है, तो वो आपका अलिखित होता है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
कि कोई भी संविधान अलिखित हो, कुछ भी लिखा ही नहीं है, ऐसे ही बोल रहे हो कि ये संविधान है वो संविधान है, ऐसा तो नहीं होता होगा ना। चीज़ें लिखी हुई वहाँ भी होती हैं, लेकिन एक बुक में आपकी डिफाइन नहीं होती हैं, कुछ चीज़ें कहीं पे हैं, कुछ चीज़ें कहीं पे हैं। तो ऐसा संविधान अलिखित होता है और ये विकसित होता है। कैसा होता है? विकसित। और ऐसे संविधान में संशोधन बड़े ही आसानी से होते हैं। तो क्या होता है आपका, अब जो आपका लिखित संविधान होता है उसके बारे में देखिए, ये संविधान द्वारा निर्मित होता है, संविधान सभा के द्वारा ये निर्मित होता है। और ये क्या होता है, परंपराओं द्वारा विकसित होता है। जो परंपराएं जो चली आ रही हैं, रीति रिवाज जो चले आ रहे हैं, उनके द्वारा इनको क्या है, डेवलप कर दिया जाता है। अब ये जो आपका लिखित संविधान है, ये संविधान सभा के द्वारा निर्मित होता है। तो इसमें आप लोग देखिए, जैसे कि आपका अमेरिका का संविधान है, सबसे अगर आपका पूछा जाए विश्व का सबसे पहला लिखित संविधान आपका कौन से देश का है, तो अमेरिका का है, ठीक है। भारत का भी आपका क्या है, लिखित संविधान है। फ्रांस का भी आपका क्या है, लिखित संविधान है। बहुत से देशों के आपके लिखित संविधान आपको मिल जाएंगे। आप गूगल पे सर्च मारिए किन किन देशों के आपके लिखित संविधान है, तो बहुत से देशों के आपके लिखित संविधान आपको मिल जाएंगे। अब जैसे आपके क्या है, इधर आपके अलिखित संविधान यानी कि विकसित संविधान, तो इसमें क्या है, जैसे ब्रिटेन का संविधान आपका क्या है, ये एक अलिखित संविधान है, ये एक बिल, बिप, मतलब क्या है, विकसित संविधान है। अगर, अगर आपको मतलब सही से नॉलेज नहीं है तो अगर मैं आपको बताऊं तो आपने अभी तक यही पढ़ा होगा कि ये जो ब्रिटेन का संविधान है वो आपका क्या है, वो आपका क्या है, अलिखित संविधान है। अब ये ब्रिटेन का संविधान आपका क्या है, अलिखित है, लेकिन ब्रिटेन के अलावा भी ऐसे कई संविधान हैं जो अलिखित होते हैं, जैसे कि आपका अरब का संविधान, आपका कनाडा का संविधान और आपका क्या है, इजराइल का संविधान। ये सारे के सारे आपके क्या हैं, अलिखित संविधान हैं। न्यूजीलैंड का संविधान, अभी तक आप लोगों ने ये नहीं देखा होगा कितने देशों के आपके अलिखित संविधान हैं। तो अरब का भी है, कनाडा का भी है, इजराइल का भी है, न्यूजीलैंड का भी है और ब्रिटेन का भी है। लेकिन ब्रिटेन ने इसकी नींव रखी थी किसकी, आपके अलिखित संविधान की नींव किसने रखी है, ब्रिटेन ने रखी है। तो आपको यही आपको ये पता भी होता है कि ब्रिटेन का संविधान आपका क्या है, अलिखित संविधान है। अब आगे की चीज़ें देखते हैं। आगे की चीज़ें क्या हैं, जैसे कि जो हमारा भारत का संविधान है, क्योंकि हमको भारत के संविधान के बारे में पढ़नी है, हमें भारत की विशेषताएं पढ़नी है, तो भारत के संविधान की जो विशेषताएं हैं उसमें आपका क्या है, एक तो ये विशाल संविधान है, बहुत बड़ा संविधान है, लगभग इसमें क्या है एक से डेढ़ लाख शब्द इसमें दिए गए हैं, बहुत विशाल संविधान है। अब इसमें क्या है आपका मूल संविधान जो है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ था। मूल संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू होता है। और इस मूल संविधान में क्या होता है, 22 भाग होते हैं। टोटल कितने भाग होते हैं इस मूल संविधान में, 22 भाग होते हैं। और 8 आपकी क्या होती हैं, अनुसूचियां होती हैं। और अनुच्छेद इसमें कितने होते हैं, तीन सौ पचानवे इसमें क्या होते हैं, अनुच्छेद होते हैं। ये आपके मूल संविधान में है। अगर आपसे कोई पूछे कि आपके संविधान में कितने भाग हैं तो आप 22 बोलेंगे, और अनुसूचियां बोलेंगे तो 8 बोलेंगे, और अनुच्छेद बोलेंगे तो आपका कितना बोलेंगे, तीन सौ पचानवे बोलेंगे। लेकिन जब ये चेंज हुआ, वर्तमान का जो संविधान, इसमें कुछ संशोधन हुए हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो वर्तमान में जो संविधान है उसमें आपका क्या है, पच्चीस आपके क्या हैं भाग हैं, और आपकी क्या है बारह आपकी क्या है अनुसूचियां हैं, और आपका क्या है चार सौ सत्तर के प्लस आपके क्या हैं, चार सौ सत्तर से भी ज़्यादा आपके अनुच्छेद हैं। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि मूल संविधान क्या है और वर्तमान संविधान क्या है। लेकिन आप लोगों से अगर पूछा जाए तो आप लोगों से इनसे रिलेटेड कभी भी क्वेश्चन नहीं पूछता है, आपसे सिर्फ इन्हीं से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत की स-, आ, मतलब अनुसूचियाँ कितनी हैं, भारत के संविधान में आपके भाग कितने हैं, यही सारी चीज़ें आपकी पूछी जाती हैं। तो आगे देखिए, अब आगे इसमें क्या है, जैसे कि संविधान जब हमारा बना था और लागू हुआ था उसके एक साल बाद ही आपका क्या हो गया था, एक संविधान में संशोधन हुआ था। संविधान में संशोधन जब हुआ तो इसमें क्या किया गया, इसमें आपका क्या किया गया, अभी जो उन्नीस सौ इक्यावन में एक संशोधन हुआ था, ये पहला ही संविधान संशोधन था। इसमें क्या किया था, भाग सात को हटा दिया था। जो भाग सात था मतलब जो सातवें नंबर का भाग था उसको हटा दिया गया था। और जब उसको हटा दिया गया था तो भाग आपके इक्कीस रह गए थे। लेकिन बाद में क्या किया गया था, चार भाग आपके और जोड़े गए। जैसे कि आपका संविधान में एक भाग आपका चार का मिलेगा जिसमें मौलिक अधिकार आपके दिए गए हैं, मौलिक अधिकार नहीं मौलिक कर्तव्य आपके दिए गए हैं। और आपका एक भाग आपको मिलेगा नौ का मिलेगा और नौ खा मिलेगा। इसमें आपका क्या है, ये जो नौ का है और नौ खा है, इसमें आपका पंचायती राज और नगर पालिका का जो भी है वो आपका दिया गया है। और चौदहवां एक भाग आपका दिया गया है, तो इसमें आपका क्या है, चौदहवें ये मतलब चार भाग आपके और जोड़े गए थे। अब क्या है आपका, चार अनुसूचियां भी आपकी जोड़ी गई थी। जैसे कि आपको पता होगा चार अनुसूचियां आपकी कौन कौन सी हैं। चार अनुसूचियां आपकी, एक नौवीं अनुसूची है, एक आपकी क्या है दसवीं अनुसूची है, एक आपकी ग्यारहवीं अनुसूची है और एक आपकी क्या है बारहवीं अनुसूची को इसमें जोड़ा गया था। तो ये सारी की सारी अनुसूचियाँ आपकी क्या हैं इसमें जोड़ी गई थी। अब आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे हमको इसमें जैसे कि हमारा संविधान कठोर और लचीला भी है, तो इसके बारे में देखिए कठोर और लचीला आपका क्या होता है। देखिए कठोर संविधान और लचीला संविधान, एक तरफ हमने कठोर लिखा है, एक तरफ आपका लचीला लिखा है। तो कठोर जो संविधान होता है इसको अनम्य संविधान भी कहते हैं। अनम्य बोले तो एक तो नम्य होता है, नम्य मतलब नम मतलब जो आसानी से चेंज हो जाए उसको नम्य कहते हैं। नमी वाला मतलब जो आसानी से चेंज हो जाए उसको। और जो कठोर होता है उसको अनम्य बोलते हैं, कठोर बोलते हैं, रिजिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रिजिड। रिजिड माने होता है आपका कठिन या कठोर। और आपका लचीला जिसको नम्य बोलते हैं उसको फ्लेक्सिबल बोलते हैं। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए, मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया है ताकि आपको वो टर्म पता होनी चाहिए, रिजिड और फ्लेक्सिबल। अब आगे क्या है, जो आपका रिजिड संविधान है इसमें क्या होता है, जिसमें संविधान आसानी मतलब जिसमें संशोधन आसानी से हो जाए वो आपका क्या होता है, आसानी से ना हो, जिसमें संविधान में संशोधन आसानी से ना हो वो आपका क्या बोला जाता है, वो आपका बोला जाता है आपका रिजिड आपका यानी कि कठोर संविधान। और जिस संविधान में आपका क्या है, आसानी से आपके क्या हो जाए, जिस संविधान में आसानी से आपका क्या है संशोधन हो जाए, जिसमें संशोधन आसानी से हो जाए, वो आपका लचीला बोला जाता है। अब जो कठोर संविधान है वो आपका कहाँ का है, अमेरिका का है। और आपका जो लचीला संविधान है वो आपका कहाँ का है, ब्रिटेन का है। और जो भारत का संविधान है वो आपका क्या है, इन दोनों का मिला जुला रूप है। क्या है, इन दोनों का मिला जुला रूप आपका क्या है, यहाँ पे मिला जुला रूप क्या है, भारत का है। तो भारत के संविधान में आपको कठोरता भी दिखाई देगी और आपको क्या है, लचीलेपन की भी झलक आपको दिखलाई देगी। ये रिजिड भी है और फ्लेक्सिबल भी है। इसमें संविधान संशोधन आसानी से भी होते हैं और कठिनाई से भी होते हैं। तो अब एक बात यहाँ पे आप लोग समझिए, ये जो अमेरिका का संविधान है ये आपका कब बना था, सत्रह सौ नवासी में आपका क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन आपका बन के तैयार हुआ था। हालांकि तैयार तो पहले ही हो गया था, लेकिन पूरी तरह से आपका क्या हुआ था, उसमें कुछ गृह युद्ध भी चल रहे थे, तो इसलिए इसका जो है सत्रह सौ नवासी में पूरी तरह से आपका कंप्लीट हो गया था अमेरिका का। और इसमें अभी तक जो है सात से आठ ही संशोधन हुए हैं, मात्र सात से आठ संशोधन हुए हैं। और इसके संविधान में आर्टिकल भी सात ही हैं। आर्टिकल भी कितने हैं, सात आर्टिकल हैं। बहुत छोटा सा संविधान है, लेकिन बहुत आपका पावरफुल संविधान है। क्या है, सात से आठ आपके संविधान है। अब जो भारत का संविधान है ये आपका उन्नीस सौ पचास में क्या है, एक तरीके से बन के लागू होता है। बन तो आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही जाता है, लेकिन लागू आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को होता है। और इसमें क्या है, सौ से अधिक आपके क्या है संशोधन हो चुके हैं। कितने, सौ से अधिक आपके क्या है संशोधन हो चुके हैं। तो भारत का संविधान और आपका अमेरिका का संविधान में क्या डिफरेंस है आप लोगों को पता चल रहा होगा। और ब्रिटेन के संविधान में क्या है, ये तो पूरा पूरा का पूरा आपका लचीला संविधान है, जब चाहो इसमें आसानी से संशोधन कर दो, कोई भी विधि कोई भी कानून आप बना सकते हो इसमें। लेकिन भारत में ऐसा कुछ भी नहीं है। भारत में हर चीज़ के लिए एक विधिवत चीज़ बनाई गई है। भारत का संविधान इतना आपका विस्तृत है, इतना इसमें इतनी सारी खूबियाँ दी गई हैं, इतनी सारी चीज़ें दी गई हैं। अगर आप संविधान को पढ़ते हो तो आपको पता लगेगा ऐसा कुछ भी नहीं छोड़ा गया है जो हमारे संविधान में दिया नहीं गया है। तो आगे देखिए, जो एक अनुच्छेद होता है ना, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, इस अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ को क्या है, संविधान में संशोधित करने की शक्ति प्राप्त है। ये अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ, तीन सौ अड़सठ है जो कि ये कुछ भी कर सकता है, संविधान में किसी भी चीज़ को चेंज कर सकता है, किसी भी आर्टिकल को हटा सकता है, किसी भी आर्टिकल में कुछ भी परिवर्तन हेरफेर कर सकता है। तो इसके जो परिवर्तन से लेके कुछ बातें हैं, जैसे कि ये संविधान में संशोधन जो करता है तो एक तो विशेष बहुमत के द्वारा करता है। और ये जो विशेष बहुमत है इसमें क्या होता है, दोनों सदनों में क्या होना चाहिए, दोनों सदनों में उपस्थित मतदान, उपस्थित एवं मतदान का दो तिहाई तथा प्रत्येक सदन में कुल सदस्यों का बहुमत। क्या है यहाँ पे आप समझिए, बड़ी जटिल बात है ये बात, कभी भी समझ में ही नहीं आती है, किसी के भी नहीं समझ में आती। क्या है इसमें क्या दिया गया है, उपस्थित जो लोग आपके क्या है सदन में उपस्थित हों, और जितने लोगों ने आपका सदन में देखो उपस्थित होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं वो मतदान नहीं करते हैं, तो जितने लोग उपस्थित हों और जितने लोगों ने मतदान किया हो, जैसे जितने लोग उपस्थित हैं उनका दो तिहाई, और जितने लोगों ने मतदान किया उनका भी दो तिहाई, तथा जो दो सदन होते हैं ना, उनमें प्रत्येक सदन में कुल सदस्यों का बहुमत भी होना चाहिए। जैसे कि किसी भी सदन में आपके क्या है 250 मान लिया कि आपके क्या सदस्य हैं, तो 250 सदस्य हैं। अब उसमें क्या है, कुछ लोग संशोधन के पक्ष में, कुछ लोग आपके विपक्ष में। तो अगर संशोधन के पक्ष में आपके क्या है बहुमत वाले लोग हैं, मतलब जैसे 250 हैं, तो मान लिया कि 200 लोग आपके क्या चाह रहे हैं कि संविधान में संशोधन हो, या 150 लोग चाह रहे हैं संविधान में संशोधन हो और 100 लोग नहीं चाह रहे हैं, तो आपकी बात उनकी सुनी जाएगी जो ज़्यादा हैं। अगर वो कह रहे हैं कि हाँ ज़्यादा वाले संशोधन होना चाहिए तो होना चाहिए, अगर ज़्यादा लोग कह रहे हैं कि संशोधन नहीं होना चाहिए तो नहीं होना चाहिए। तो ये आपका होता है उपस्थित एवं मतदान और दो तिहाई, यही होता है उपस्थित लोगों का भी, और फिर उनमें से जितने ने मतदान किया उनका भी दो तिहाई, और प्रत्येक सदन में जो उपस्थित हैं उनका आपका बहुमत होना चाहिए। और वो बहुमत क्या है मैं अभी आप लोगों को बताता हूँ। अब जो नेक्स्ट है हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट जो आपका एक है वो आपका क्या है, विशेष बहुमत के द्वारा। क्या है, एक विशेष बहुमत प्लस राज्यों का भी बहुमत होना चाहिए। जैसे कि विशेष बहुमत तो होना चाहिए, जो आपको ये बताया ना, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये वाला, इसमें विशेष बहुमत जो चाहिए ही दोनों का, दोनों आपके जो सदन है उनका चाहिए ही चाहिए। लेकिन क्या है, कुल राज्यों का भी आपका क्या है, जैसे कुल राज्य होते हैं ना, कुल राज्य बोले तो जैसे कि आपके 28 राज्य हैं, तो उन राज्यों का भी आपको क्या है, आधे से अधिक राज्यों का अनुमोदन चाहिए, यानी कि एक तरीके से उनकी आपकी आपकी क्या चाहिए, स्वीकृति चाहिए, स्वीकृति। जैसे कि किसी के कोई ऐसा चेंजेस लाना है, कोई ऐसा कुछ करना है जो कि सभी राज्यों को प्रभावित करता है, सभी राज्यों को क्या करता है, प्रभावित कर रहा है, तो फिर राज्यों की तो अनुमति लेनी पड़ेगी ना। तो वो आधे से अधिक राज्य अगर सहमत हो जाते हैं तो आपका क्या है, संविधान संशोधन हो जाता है। लेकिन ऐसा होता बड़ा मुश्किल से है, क्योंकि राज्य पता नहीं सहमत होंगे कि नहीं होंगे। अगर सहमत हो जाते हैं, और वो कितने सहमत होने चाहिए आपके, आधे से अधिक का मतलब क्या है, पचास परसेंट प्लस वन, क्या है, पचास परसेंट प्लस वन आपके सहमत होने चाहिए। और एक आपकी होती है साधारण प्रक्रिया। अभी जो साधारण प्रक्रिया होती है, देखिए यहाँ पे मैंने अलग अलग क्यों लिख के आया हूँ, ये जो है ये आपके अनुच्छेद दो सौ अड़सठ के तहत लिख के आया हूँ, तीन सौ अड़सठ के तहत, और ये आपका क्या मैं अलग अलग ही पॉइंट लेके आया हूँ। तो इसका एक सीधा सा मतलब है दोस्तों क्या है कि ये जो तीन सौ अड़सठ है ये सिर्फ ये वाला संशोधन कर सकता है और ये वाला संशोधन कर सकता है, लेकिन जो आपका साधारण प्रक्रिया है इसमें इसकी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। हमें क्या है, इसमें इसकी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। क्या है इसमें, क्या है, संविधान में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की कोई ज़रूरत नहीं है, इस अनुच्छेद की कोई ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। तो इसलिए क्या है, ये साधारण बहुमत है। तो तीन तरीके से आपके क्या है संविधान में संशोधन होते हैं, मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे जो है इसका संघीय व्यवस्था को पढ़ते हैं। संघीय व्यवस्था क्या होती है दोस्तों, संघ, क्योंकि भारत में क्या है, संघीय मामला भी है, मतलब संघीय व्यवस्था भी है और आपकी क्या है, एकात्मक व्यवस्था भी है। तो इन दोनों को पढ़ते हैं और दोनों को आपको देखते हैं कि आखिर मामला क्या है। तो संविधान की हम विशेषताएं पढ़ रहे हैं तो एक एक चीज़ को पढ़ना पड़ेगा। देखिए संघीय व्यवस्था एक तरफ हमने लिख रखी है, एक तरफ आपकी क्या है, एकात्मक व्यवस्था हमने लिख रखी है। तो संघीय व्यवस्था में आपका क्या होता है, इसमें क्या है, शक्तियों का विभाजन होता है। यहाँ पे सही से लिखा नहीं है विभाजन, लेकिन फिर भी शक्तियों का विभाजन होता है। जैसे कि आपकी क्या होती है, तीन लिस्ट होती है ना, होती है ना आपकी तीन लिस्टें। एक आपकी संघ सूची होती है, एक आपकी राज्य सूची होती है और एक आपकी समवर्ती सूची होती है। तो संघ सूची, राज्य सूची और आपकी समवर्ती सूची, ये क्या है, यही बताती हैं कि भारत में क्या है, शक्तियों का विभाजन है। यही बताती हैं कि भारत का है एक संघीय व्यवस्था वाला देश है। तो ये क्या है, शक्तियों का विभाजन है। ये क्या है, मैंने इसमें विशेषताएं इसकी लिख के लाया हूँ कि संघीय व्यवस्था में आपका क्या क्या होता है। अब देखिए, एक तो संघीय व्यवस्था में आपका लिखित होना चाहिए कि राज्यों के क्या क्या अधिकार हैं, संघ के क्या क्या अधिकार हैं, समवर्ती सूची में किनको लिखा गया है। तो ये सारी की सारी चीज़ें लिखित होना चाहिए ना। ये जो हमने इनको बांटा है ना, शक्तियों का विभाजन किया है, तो ये कहीं ना कहीं लिखित होनी चाहिए। और लिखी कहाँ होनी चाहिए, संविधान में लिखी होनी चाहिए। तो संविधान का क्या होना जरूरी है, लिखित संविधान का होना बहुत जरूरी है। और लिखित, इसमें क्या होता है, संघीय व्यवस्था में दो सदनीय व्यवस्था होती है, दो सदन होते हैं। जैसे कि हमारे पार्लियामेंट में आपके कितने सदन है, दो सदन है। एक आपका उच्च सदन है, एक आपका निम्न सदन है। एक आपका क्या है, rajyasabha है, एक आपका लोकसभा है। तो ये आपके क्या है, दो आपके क्या है, सदन है। अब जो rajyasabha है वो आपका क्या है, निम्न सदन है, नहीं rajyasabha आपका क्या है, उच्च सदन है। और जो आपका लोकसभा है वो आपका क्या है, निम्न सदन है। तो आपको ये पता होना चाहिए। अब आपका क्या है, संविधान की सर्वोच्चता। इसमें क्या है, संविधान में सर्वोच्चता भी होनी, मतलब संविधान ही सुप्रीमेसी होनी चाहिए, संविधान को ही सारी ताकतें प्राप्त होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि पावर किसी और को दे दी और संविधान बना दिया। तो सारी की सारी पावर संविधान में होनी चाहिए, सर्वोच्च संविधान होना चाहिए, संविधान के ऊपर कुछ भी नहीं होना चाहिए, तो ऐसा होना चाहिए। और संविधान की कठोरता भी आपकी होनी चाहिए, कठोरता जिससे कि संविधान में कोई भी नियम, कोई भी हेर फेर ना कर पाए, मतलब आसानी से कुछ भी चेंजेस ना कर पाए। अगर कुछ चेंज करना है तो उसके लिए एक विशेष प्रक्रिया होनी चाहिए, विशेष आपका क्या होना चाहिए, एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, एक विशेष आपकी प्रोसेस होनी चाहिए। तो कठोर संविधान, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायपालिका का स्वतंत्र होना बहुत जरूरी है आपका संघीय व्यवस्था में। अगर न्यायपालिका ही आपकी स्वतंत्र नहीं है तो संविधान की रक्षा कौन करेगा, कानूनों का <coughs> उल्लंघन होगा तो उनको कौन देखेगा, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन कौन लगाएगा। तो ये क्या है, स्वतंत्र आपकी न्यायपालिका होनी चाहिए। और मूल संविधान में जो संघीय शब्द है वो आपका था ही नहीं। मूल संविधान जो है, संविधान जो था उसमें क्या है, संविधान में संघीय शब्द का कहीं भी इस्तेमाल नहीं किया गया है। क्या है, संघीय शब्द का कहीं भी इस्तेमाल नहीं किया गया है। सिर्फ ये कहा गया है कि भारत राज्यों का एक संघ होगा, लेकिन संघीय व्यवस्था आपकी नहीं दी गई है, संघीय शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो ये आप लोगों, आप लोगों को याद रखना है कि भारत में जो संविधान है उसमें संघीय शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है।
अब जो एकात्मक है, एकात्मक में क्या है, एक सशक्त केंद्र होता है। देखिए ये सब विशेषताएं हैं। एकात्मक जो होगा उसमें केंद्र में केवल एक ही शक्ति होगी और शक्तिशाली केंद्र होगा। एक संविधान होगा उस देश का, तो भारत का संविधान भी एक है, तो आपका क्या है, एकल संविधान भी हो गया, मतलब एकात्मक व्यवस्था भी हो गई। और क्या है, एकल नागरिकता, भारत में आपकी नागरिकता भी एक है। अब ये नागरिकता एक क्या होती है, मैं जब नागरिकता वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, जब मैं आर्टिकल आपको जो पाँच से आपके कितने हैं ग्यारह तक हैं वो पढ़ाऊंगा, तब मैं आपको ये पढ़ाऊंगा कि एकल नागरिकता क्या होती है, डुअल नागरिकता क्या होती है। संविधान का लचीलापन, संविधान का लचीलापन इसमें होना चाहिए, और भारत का संविधान तो कठोर भी है और लचीला भी है, तो ये एकात्मकता की व्यवस्था भी हो गई। और क्या है, एकीकृत न्यायपालिका, एक ही आपकी न्यायपालिका होनी चाहिए। भारत में एक ही न्यायपालिका है, लेकिन आप लोग कहेंगे कि नहीं, एक तो आपका सुप्रीम कोर्ट है और राज्यों में आपका हाई कोर्ट है और जिला में आपका जिला कोर्ट है, तो ये कहाँ सर आपका हुआ एक, लेकिन वो एकीकृत है, स्ट्रक्चर तो एक ही है ना, कि अगर आपकी बात जिला अदालत में नहीं सुनी गई तब आप कहाँ जाओगे, हाई कोर्ट में, संबंधित हाई कोर्ट में राज्य के। अगर वहाँ भी नहीं सुनी गई है तो अब आप कहाँ जाओगे, सुप्रीम कोर्ट में। तो ये क्या है कि एकीकृत आपका सिस्टम बना हुआ है। और जो आपका वैसा मैं बोलूँ, जैसे कि राज्यों का भी अपना एक वो होता है, वो केंद्र का भी वो, तो आपका क्या होना चाहिए था कि जो राज्य ने आपका फैसला दे दिया तो फिर आप उसको कहीं भी वेरीफाई नहीं करा सकते हो, कहीं भी आपके क्या है अपील नहीं कर सकते हो। तो ऐसा मतलब क्या होता है, लेकिन एकीकृत आपकी क्या है न्यायपालिका है। आपका अगर यहाँ पे नहीं सुना जा रहा है तो वहाँ पे जाइए, वहाँ पे भी नहीं सुना जा रहा है तो वहाँ पे जाइए। तो ऐसा क्या होता है, आपका एकीकृत न्यायपालिका है। और केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति होती है, क्योंकि केंद्र आपका क्या है, राज्यपालों की नियुक्ति करता है। और राज्यपाल क्या है, वो आपके जो राष्ट्रपति होते हैं ना, उनके वो क्या बोलते हैं, प्रसाद पर्यंत ही कार्य करते हैं। अखिल भारतीय सेवाएं, भारत में अखिल भारतीय सेवाएं जो हैं वो भी आपको एकात्मकता की ओर बताती हैं, जैसे कि आईएएस की सेवाएं, आईएफएस की सेवाएं, तो ऐसी सेवाएं आपकी क्या हैं, अखिल भारतीय सेवाएं कहलाती हैं। आपातकालीन प्रावधान, आपातकालीन प्रावधान क्या होते हैं, इनमें क्या होता है, जो राज्य होते हैं राज्यों की शक्ति क्या हो जाती है, कम हो जाती है और केंद्र आपका शक्तिशाली हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, एकात्मक व्यवस्था भी होती है। एकात्मक व्यवस्था में ये सारी चीज़ें होती ही होती हैं। तो ये क्या व्यवस्थाएं हैं। अब आगे देखिए, आगे भी इसके कॉन्सेप्ट में जैसे कि सरकार का संसदीय रूप क्या होता है, भारत में जो है वो कौन सी सरकार है, संसदीय सरकार है, अध्यक्षीय तो है नहीं। तो भारत में जो सरकार है वो संसदीय सरकार है। और इसमें भी मैं आप लोगों को दो चीज़ें बताने वाला हूँ, एक तो आपका संसदीय, एक आपका अध्यक्षीय सरकार। तो ये दो चीज़ें आप लोगों ने देखी। अब ये जो संसदीय सरकार है आपकी ब्रिटेन में चल रही है, ब्रिटेन से आपका क्या है, ये कॉन्सेप्ट लिया गया है संसदीय सरकार का। और जो आपकी अध्यक्षीय सरकार है ये अमेरिका का कॉन्सेप्ट है, वहाँ पे राष्ट्रपति ही सब कुछ होता है और आपका संसदीय सरकार वाले में आपका क्या होता है, प्रधानमंत्री सब कुछ होता है।
अब यहाँ पे क्या होता है संसदीय में देखिए, विधायिका और कार्यपालिका का आपस में क्या होता है, बड़ा ही अच्छा समन्वय होता है, बड़ा ही अच्छा आपका क्या होता है, एक तरीके से कोरिलेशन होता है। और मैंने आपको बताया भी था जब पहली क्लास बताई थी कि भारत में विधायिका और कार्यपालिका एक ही चीज़ है, बस उनके कार्य अलग अलग बटे हुए हैं। वही लोग आपके कार्यपालिका का काम करते हैं, वही लोग आपके विधायिका का भी काम करते हैं। तो लागू करने का काम और आपका संविधान बनाने का मतलब नियम बनाने का काम ये दो बॉडी करती हैं, तो ये लगभग एक ही चीज़ होती है। तो ये इनमें समन्वय की बात की गई है। लेकिन जो अमेरिका का जो संविधान है, अमेरिका की जो अध्यक्षीय प्रणाली है, उसमें बताया गया है कि विधायिका और कार्यपालिका में शक्तियों का विभाजन है। विधायिका अपना अलग काम करेगी, कार्यपालिका अपना अलग काम करेगी, इनमें शक्तियों का पावर का आपका क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। लेकिन हमको भारत के संविधान के अकॉर्डिंग पढ़ना है तो हमें संसदीय व्यवस्था के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि संसदीय व्यवस्था आपकी क्या होती है। देखिए संसदीय व्यवस्था क्या होती है, इसमें एक सरकार जो होती है वो उत्तरदायी सरकार होती है। संसदीय सरकार क्या होती है, उत्तरदायी सरकार, और मंत्रिमंडलीय सरकार होती है, क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री जो होते हैं उनकी एक क्या होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, और वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हुए हेड होते हैं। और जब वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड होते हैं तो वो सारे के सारे निर्णय किसके द्वारा लेते हैं, अपनी मिनिस्ट्री के द्वारा। मिनिस्ट्री से सलाह भी लेते हैं, एडवाइस भी लेते हैं, लेकिन हेड कौन होता है, वो प्राइम मिनिस्टर ही होता है। तो आपकी क्या है, मंत्रिमंडलीय आपकी क्या होती है, सरकार होती है। राज्यों में भी दो सदनीय सरकार होती है। ये संसदीय सरकार का आपका क्या है, एक तरीके से रूप है। राज्यों में भी दो सदन होते हैं इसमें। और वास्तविक और जो नाम मात्र के इसमें क्या होते हैं, शासक होते हैं। जैसे वास्तविक शासक आपका क्या होता है, आपका प्रधानमंत्री होता है, नाम मात्र का आपका राष्ट्रपति होता है। और विधायिका के समक्ष कार्यपालिका की संयुक्त जवाबदेही होती है। कार्यपालिका जो भी कर रही है वो आपको विधायिका को बताना पड़ेगा कि विधायिका, विधायिका को मतलब ये बताना पड़ेगा कि कार्यपालिका ने क्या किया है। ये कार्यपालिका की जिम्मेदारी है कि वो सारी की सारी जवाबदेही, सारी की सारी रिस्पॉन्सिबल विधायिका को अपनी बताया जाए कि हमने ये किया है। तो सारे मतलब एक तरीके से मैं बोलूँ तो ये जो कार्यपालिका है विधायिका के एक तरीके से मैं मान सकता हूँ अधीन में है, उसके अंडर में काम कर रही है। समझ रहे होंगे ना बात। विधायिका में क्या है, मंत्रियों की सदस्यता भी होती है। जो विधायिका होती है मतलब एक तरीके से संसद होती है, तो उसमें मंत्री भी होते हैं, सांसद भी होते हैं, वही मंत्री भी होते हैं, कैबिनेट होती है ना, तो मंत्री की सदस्यता भी होती है उसमें। और आपका प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री का नेतृत्व होता है इसमें। क्या होता है, जैसे कि केंद्र की बात करें तो प्रधानमंत्री, राज्य की बात करें तो आपका मुख्यमंत्री। और इसमें क्या है, निचले सदन का विघटन यानी कि लोकसभा और विधानसभा, जो लोकसभा होती है ना और जो विधानसभा होती है, इनका विघटन होता रहता है। हर पाँच साल में इनका विघटन होता रहता है। अब ये जो संसदीय सरकार है, इसमें मैं यहाँ पे दो कंसेप्ट यहाँ पे लिख के लाया। देखिए ये इससे मत मान लेना अध्यक्षीय का, लेकिन ये उसी से रिलेटेड भी है।
अब भारत में क्या है, एक गणतंत्र व्यवस्था है। गणतंत्र व्यवस्था में क्या होता है, निर्वाचित होती है, जो भी व्यवस्था होती है निर्वाचित व्यवस्था होती है। इसमें जो जैसे पीएम है वो निर्वाचित होके आते हैं, इलेक्शन के थ्रू आते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता। उनका क्या होता है, डायरेक्ट इलेक्शन होता है, जनता के द्वारा लोकसभा का चुनाव होता है और उसके द्वारा जो भी उसमें बहुमत दल का नेता होता है वही आपका पीएम बन जाता है। और ब्रिटेन में क्या है, ब्रिटेन में क्या है, ये उत्तराधिकारी वाली व्यवस्था है। आज भी क्या है, उसमें क्या है, जो शासक है वो चुना जाता है, जैसे कि राजा है ना, वो आपका चुना जाता है, और जो पीएम है वो तो आपका मतलब वहाँ भी निर्वाचित होता है, मतलब इलेक्शंस के थ्रू होता है। लेकिन इसमें क्या है, सारी चीज़ें क्या हैं, वैसी नहीं होती हैं। अमेरिका में क्या है, जैसे कि अध्यक्षीय प्रणाली है, और भारत में क्या है, आपकी संसदीय प्रणाली है। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए संसदीय प्रणाली क्या है और अध्यक्षीय प्रणाली क्या है। अब संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय। जो संसद की सर्वोच्चता है, संसद हमारी क्या है, सर्वोच्च है, और न्यायिक सर्वोच्चता भी है। संसद में क्या है, संप्रभुता है, मतलब संसद कोई भी कानून बना सकती है, उसके लिए उसे विदेश से पूछने की ज़रूरत नहीं, उसके लिए उसे इंग्लैंड से पूछने की ज़रूरत नहीं, उसके लिए उसे अमेरिका से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि आप ये कानून बना रहे हैं तो मुझसे क्यों नहीं पूछा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। भारत क्या है, संप्रभु है, संसद आपकी क्या है, संप्रभु है, और सर्वोच्च न्यायपालिका भी है। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें मैं फिर भी लाया हूँ, क्या है, एक आपकी संसदीय संप्रभुता, एक आपकी क्या है, न्यायिक सर्वोच्चता। अब ये दोनों देखिए, ये जो संसदीय आपकी संप्रभुता है ये ब्रिटेन का कॉन्सेप्ट है, और ये आपका कहाँ का है, अमेरिका का कॉन्सेप्ट है, तो ये अमेरिका से ली गई है। अब क्या होना क्या है इसमें देखिए, जो भारतीय संसद की संप्रभुता है ये ब्रिटेन से बहुत भिन्न है, ब्रिटेन से बहुत आपकी क्या है, भिन्न है। क्यों भिन्न है आप लोग अभी देखिए, इसमें क्या होता है देखिए, और जो भारत की न्यायपालिका है ये अमेरिका से बहुत भिन्न है। भिन्न है बोले तो कम है, क्योंकि अमेरिका की न्यायपालिका बहुत सुपर है, बहुत सुप्रीमेसी है, लेकिन अमेरिका में और भारत में बड़ा ही अंतर है। तो भारत की जो, जो आपकी जो न्यायपालिका है वो उतनी सर्वोच्च नहीं है। अब यहाँ पे देखिए दोनों की दोनों फैक्ट आप लोग देखिए। अब यहाँ पे क्या है, भारत में क्या है, एक विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया होती है जो कि आपकी कहाँ से ली गई है, विधि का शासन क्या, ये यहाँ पे क्या होता है, विधि का शासन होता है कहाँ पे, भारत में। क्या है, भा-, भारत में विधि का शासन क्या है, ये इंग्लैंड से लिया गया है। और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये आपकी जापान से ली गई है। अभी मैं अगली क्लास में भारत के संविधान के स्रोत पढ़ाऊंगा, तो वहाँ पे मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से स्रोत कहाँ से लिए गए हैं। अब अमेरिका में है क्या, अमेरिका में जो है वो विधि की नियत प्रक्रिया है, विधि की विधिवत प्रक्रिया है। अब ये क्या होती है, विधि की विधिवत प्रक्रिया क्या होती है और विधि की आपकी क्या है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया क्या होती है। मैं इसको जब यहाँ पे इसका कॉन्सेप्ट आएगा तब मैं वहाँ पे आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताऊंगा कि विधिवत प्रक्रिया क्या होती है और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया क्या होती है। अब जो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है, इसमें मतलब क्या कॉन्सेप्ट क्या बोलते हैं, क्या बोला जाता है कि संसद इसमें कि संसद ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती, संसद ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जो संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ हो, बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन करता हो, जो संविधान की मूल भावना है, संविधान का मूल ढांचा है, उसके खिलाफ आपका क्या है, कानून संसद नहीं बना सकती है। और अगर बना भी दिया तो न्यायपालिका ऐसे सभी कानूनों को रद्द कर सकती है जो बेसिक स्ट्रक्चर के विरुद्ध हैं, जो बेसिक स्ट्रक्चर का एक तरीके से वायलेशन कर रहे हैं, उल्लंघन कर रहे हैं, बेसिक ढांचे को कम कर रहे हैं, बेसिक ढांचे से छेड़छाड़ कर रहे हैं, तो ये क्या कर सकता है, उसको ख़त्म कर सकता है, रद्द कर सकता है। कौन? न्यायपालिका। तो ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, एक तरीके से मैं बोलूँ तो ये आपका क्या है, संसदीय और न्यायिक सर्वोच्चता का आप समझ गए होंगे कि भारत में क्या है, संसद कोई भी कानून बना सकती है, लेकिन ऐसा कानून नहीं बना सकती है जो बेसिक यानी कि मूल ढांचे के खिलाफ हो। और जो न्यायपालिका है वो भी क्या कर सकती है, उस हर कानून को आपकी नष्ट कर देगी जो बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ हो। तो क्या है, भारत में संप्रभुता भी है और न्यायिक सर्वोच्चता भी है। तो आज की जो दोस्तों क्लास है वो आपकी यहीं तक रहने वाली है। क्या है, आज की जो क्लास है वो दोस्तों यहीं तक रहने वाली है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए हमारा क्या है, ये Telegram Channel है, इसको सब्सक्राइब कर लें, इसको ज्वाइन कर लें। इसका भी नाम आपका क्या है, Mahan sir है। तो इसको आप अगर ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको क्या है, इसकी पीडीएफ मिलती रहेगी और पीडीएफ जो आपको मिलती रहेगी तो आप लोग अपना रिवीजन कर पाएंगे, आप लोग अच्छे से नोट्स बना पाएंगे। क्योंकि पीडीएफ जब मिल जाती है तो बड़ा ही सुकून सा मिल जाता है कि वाह पीडीएफ मिल गई, पीडीएफ मिल गई। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए, कमेंट कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए और वीडियो को क्या है शेयर कर दिया करिए। बहुत मतलब शेयर अगर आप लोग नहीं करते हैं तो मेरा मोटिवेशन डाउन हो जाता है और मेरा मोटिवेशन डाउन होने की वजह से मैं आपको बेहतर कंटेंट नहीं दे पाता हूँ, फिर मतलब जल्दी जल्दी क्लास नहीं दे पाता हूँ। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।